मिडिलीस्ट इस वक्त एक ऐसा ज्वाला मुखी बना हुआ है जो कभी भी फट सकता है खास्तोर से इरान के इसराइल पर हमले के बाद जिसमें उसने इसराइल पर साड़े तीन सो से ज्यादा रॉकेट्स ड्रोन और मिसाइल इदाग दी थी और इसके बाद 19 अपरेल 2024 को पश्चमी मीडिया में ये खबरे आई थी कि इसराइल ने इरान के इस वहन शहर पर ड्रोन अटेक किया था जहां पर इरान के परमानू ठिकाने हैं लेकिन इरान के अनुसार इन हमलों को उसके एर डिफेंस सिस्टम द्वारा इंटरसेप्ट कर लिया गया था लेकिन इसराइल के इस हमले के बाद से ही इरान और ज्यादा सतर्क हो गया है वो अपने हथियारों के बेड़े को और मजबूत करने में लग गया है और इसी क्रम में अब इरान को एक ऐसा हथियार मिलने जा रहा है जो पूरे मिडलीस्ट में इसराइल और अमेरिका के लिए एक बड़ा खत्रा बन सकता है दरसल इरानी सेना से जुड़े एक मीडिया हाउस स्टूडेंट न्यूज नेटवर्क यानी एसनन ने 20 अपरेल 2024 को खबर दी थी कि अगले हफते इरान को रूस से SU-35 लड़ाकू जेट्स मिल सकते हैं और SNN की इस खबर के आधार पर इरान के कई मीडिया हाउस जने ये खबर चलाई थी हाला कि SNN ने खबर वाइरल होने के बाद अपनी वेबसाइट से उसे डिलीट कर दिया था वहीं इरान ने अधिकारिक रूप से इस रिपोर्ट को खारिज कर दिया था इससे पहले इरान ने जनवरी 2023 में इन फाइटर जेट्स की डिलिवरी की बात कही थी लेकिन अगर ये बात सच साबित होती है तो इसराइल के साथ उसके तनाव में ये बहुत बड़ा टर्निंग पॉइंट होगा हाला कि अभी तक ये साफ नहीं हुआ है कि रूस इसराइल को कितने SU-35 फ्लेंकर जेट्स देगा लेकिन माना जा रहा है कि इरान को कुल 24 SU-35 जेट्स मिल सकते हैं वहीं दूसरी तरफ पिछली गर्मियों में इरान के एक पत्रकार ने खुलासा किया था कि इरान ने रूस को 50 SU-35 फाइटर जेट्स के लिए साल 2021 में ही पैसा दे दिया था हाला कि ये साफ नहीं है कि युकरेन युद्ध को लेकर लगाए गए प्रतिबंधों के बीच रूस इतने ज्यादा जेट्स इरान को दे पाएगा या नहीं आपको बता दे कि पिछले शनिवार को इरानी मीडिया ने क्वेट के अर्भी अलजरीदा न्यूस पेपर का अपनी रिपोर्ट में हवाला दिया था जिसमें दावा किया गया था कि इरान को पिछले साल ही सुखोई 35 जेट्स मिल चुके हैं लेकिन रूस ने उनके अन्य उपकरण इरान को नहीं दिये थे जिसकी वज़ा से उनका इस्तेमाल नहीं किया जा रहा है और इस रिपोर्ट में ये भी कहा गया था कि रूस के ऊपर इस्राइल और अन्ने अरब देशों का दबाव है जिसकी वजह से उनकी डिलिवरी में देरी हो रही है हाला कि अलजरीदा के दावो का कोई वीडियो फोटोग्राफ या सेटेलाइट इमेज सबूत के तोर पर नहीं मिला है हाला कि 2023 में सेटेलाइट से ली गई एक तस्वीर में इरान के अंडर ग्राउंड एयर बेस के बाहर SU-35 जेट्स का एक नमूना जरूर खड़ा हुआ दिखा था और नवंबर 2023 में इरान ने एलान किया था कि रूस के साथ उसकी SU-35 जेट्स की डील अंतिम रूप ले चुकी है और अब अगर इरान को SU-35 जेट्स मिलने की बाद सचसाबित होती है तो इस से पुरानी पड़ी इरानी एर फोर्स की ताकत कई गुना बढ़ जाएगी जिस से इसराइल और अमेरिका के लिए एक बड़ी चुनोती पैदा हो सकती है